स्टुडेंट्स वेलकम टू हर्षिता कॉमर्स क्लासेज मैं हर्षिता गुपता आज के हमारी लेक्चर का टॉपिक स्टाटिकल मेथेट्स है मैंने फिफ्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसी क्यूज लिये हैं सारी यूनिट से रिलेटेट यह बहुत ही जाधा क्यूज को डिस्कस कर दूँ सो मैंने सारी यूनिट को मिला के फिफ्टी आमसी क्यूज लिये हाला कि मुझे पता यह बहुत कम है क्यूंकि इस ट्राटिकल मैथेट ही कि एक ऐसा पेपर है स्टोटेंट इसमें इतने सारे आमसी क्यूज हो सकते हैं बड़ चुकी टाइम नह कर दे रही हूं क्योंकि मैंने इसमें नोट्स नहीं शामिल के सिर्फ एमसी क्यूज वीडियो है कि ताकि आपको थोड़ा सा रफली आइडिया रहे कि आपको किन पॉइंट को फोकस करके पढ़ना है देखिए इसमें अगर हम यूनिट की बात करें तो जो लॉफ स्टेरिक पूछा जाता है आपसे कंक्यूजिंग करने वाला पॉइंट है तो इसको अच्छे से देख लीजिएगा इसके अलावा स्टूडेंस जो सेकंड यूनिट के अगर हम बात करें तो आपको पता है कि मीन मीडियन मोड यह जो यूनिट है इससे आपको सारे फॉर्मूले अच और हमेनिक मीन का आपका पॉजिशनल आभरेज जो होते से मीडियन हो गया, कोटाइल हो गया, पैंसे फॉर्मूले आपको अच्छे से याद होने चाहिए इनसे आपसे नमारिकल पूछे जा सकते हैं इस यूनिट से सेकेंड यूनिट से आपसे शॉत नमारिकल जिसके आप से पहर्सेंटाइल ठाइब के लिए क्या दिया या अब से मीडियान क्रने के लिए आपसे मोड़ करने के लिए क्रिए तो इस यूनिट से आपको नुमेरिकल तहने चैशाय क्रें गूं ऊस से त्यार करने लॉंग नहीं क्या यह हैं तो आप long numerical को solve करने में में बिल्कुल भी time waste मत करिएगा आप short numerical से उनको solve कर लीचेगा and formula अच्छे से यात कर लीचेगा अब चुक्कि टाइम नहीं है अगर मैं आप चलिए मैं formula का वीडियो बनाऊ भी तो morning तक ही अप्लोड कर पाँगी तो अगर आप लोग चाहते हो कि मैं एक फॉर्मूले की समरी टाइप का एक नोट्स वीडियो बना दू तो कमेंट में आप मुझे मेंशन कर दीजेगा अगर ज्याधा रिक्वेस्ट आएगी तो मैं कोशिश करूँगी ठीक है अगें स्टोडेनियुं इस से भी आपके नुमेरिकल सा कि शौट में आप से आप से प्रॉबिलिटी एर होता है उसका फॉर्मूला हो गया तो फॉर्मूली आप अच्छे से याद करिएगा फॉर्मूली से आप से जादा से जादा एमसी क्यों आएंगे नुमेरिकल भी आ सकता है रिग्रेशन एनलेसे से थियोरी बेस्ट याएंगे एक्स्ट्रपॉलेशन इंट्रपॉलेशन यह जो है इससे भी थियोरी बेस्ट याएंगे या इससे आपसे फॉर्मूला पूछा जाएंगे आपको अच्छे से याद होनी चाहिए चलिए मैं से क्यों डिसक्स कर लेते हैं जैसे कि अगर हम आपसे फीस में देखे पूछा गया है कि maximum value of correlation is 1 maximum value 1 होती है minimum value minus 1 होती है तो यह आप देख लिजेगा maximum value minimum value degree of correlation उसमें भी आप देख सकते हैं उसमें भी बहुत सारी चीजे हैं आप देख लिजेगा अब next हमारा mcqa probability जो error होती है standard error and correlation सबके formula हैं इसका right answer a है मतलब 1 का आप c से match करोगे जो probability error होती होती है 2 upon 3 1 minus r की power 3 upon under root n standard error जो students होती है उसका formula होता है 1 minus r की power 3 upon under root n correlation का formula आपको पता है under root sigma sorry under root bx by into by vx ठीक है जो यह होता है हमारे formula यहां से देखे इंपर formula पूछ लिए गए है so formula आपको students अच्छे से आध रखने stats में बहुत ही easy paper मतलब की इसका एक तरीके से scoring है आपका और मुझे नहीं लगता है कि इसमें अपकी गलतियां होंगी but formula आप focus करके पढ़िएगा so next हमारा mcq है the standard deviation one distribution dividedly the mean of the distribution and expressing in the percentage is called coefficient of variation अब coefficient of variation का भी आप formula जरूर पढ़ लीजेगा next mcq ले लेते हैं जो spareman method है correlation को find करने के लिए वो किसके द्वरा दिया गया है तो वो चारलेस spareman के through दिया गया है correlation का यहां पर भी देखिए मैंने का और mcq लेया है scatter diagram और Pearson method या spareman method scatter diagram आपको पता है graphic method है Pearson method है वो actual figures method है and spareman में आपको पता है कि हम लोग ranking करके correlation find करते हैं ठीक है तो next mcq ले लेते हैं जो कल Pearson coefficient of correlation method is measuring the correlation is mathematical इनका जो method है चुकी यहां पर हम लोग actual figure find करते हैं तो this method is also known as mathematical method next ले लेते हैं the basic objective of sampling study is to collect numerical data sampling study का मतलब होता है data को collect करने के लिए sampling को use करते हैं mathematical theory of probability helps from the statical theory ठीक है यह आपको ध्यान रखना है factor which type of sampling is appropriate तो stratified sampling ठीक है यहां पर उच्छा गया dash sampling introduce in lab ability to change in the accordance with the changing the situation तो उसको कहते हैं multi-stage sampling next ले लेते हैं quota sampling is the combination of purposive या and stratified sampling का जो quota sampling होता है वो combination होता है दोनों का snow wall sampling is used data collection of the connecting relation जिसमें connecting relation होता है वहाँ पे snow wall sampling के में लोग use करते हैं next देखे mean से आपका formulae में theory पूची गई है so the dash set of the observation या फिर score is obtained divided by the sum of all the values by the total number of value is mean ठीक है next ले लेते हैं dash यहां पूचा गया है is the measure of the position rather than the magnitude so उसको हम लोग कहते हैं median यह ध्यान रखे का student यह question very very important है next ले लेते हैं the process of summarizing the raw data raw data कुछ हम लोग summarize करते हैं and statistical table में analyze करते हैं इसको हम लोग tabulation कहते हैं next ले लेते हैं dash is structured by the vertical line on the limit of the classes interval mark on the basis of line is horizon sorry histogram उसको हम लोग कहते हैं histogram चिक है so यह देख सकते हैं यह अहला कि according to me 18 वाला very very important है आप देख सकते हैं the extent of the variability is measured by measures of dispersion जो हम लोग variability measure करते हैं उसको हम लोग measurement of dispersion कहते हैं measure of the difference between the highest value जिसको हम लोग R1 minus R2 करते हैं उसको हम लोग कहते हैं range कहते हैं highest value को जब lower score से minus करते हैं वो क्या हम लोग range हो जाता है is dash यहाँ पर पुछागे dash is the process of checking and detect the error correct error and optimism उसको कहते हैं हम लोग editing ठीक है next हमारा है is the response to code its response is classification next हमारा question है the recording the data is done on the basis of this scheme coding उसको भी हम लोग coding कहते हैं positional average का मतलब होता है student medium से positional average में हम लोग से medium को ही count करते हैं ध्यान रखेगा very very important है next है arithmetic average अगर आपसे पूछा जाए तो उसको हम लोग mean कहते हैं mean को arithmetic average कहते हैं next यहाँ पे देखिए इस तरीके के mcq आपसे student पूछे आ सकते हैं आपको कुछ data दे दिया आपसे कहा mean निकालिये मीडियन निकाल यह मोड निकालिये अभ यहां से कौन से नंबर है 12 तो इस तरीके से निकाल सकते हैं यह बहुत ही बेसिक साया इतिल सभी को आता होगा बट इंपॉर्टेंट है इस तरीके के आप से 58 ते रखा है और उस में से नंबर एक सो नाई नंबर फार्टी यह तो इसकोदिखे किस तरीके से एंशॉल खरेंगे तो यहां पर दिखिए दिखिए मीन जुह है वह फिफ्टी एट 10 numbers का ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे 10 number को निकाल के हम लोग sigma x निकाल सकते तो यह बारा sigma x हो गया अब sigma x में से हम एक value minus कर देते 40 तो कितना बचा 540 बचा और observation में हमारे पास एक value को हटा दे इसको अगर हमने हटा दिया तो value में तो भी कम हो जाएगा तो 9 हो गया तो 540 को कर हम डिवाइड करेंगे 9 से तो क्या जाएगा 60 हमारा हो जाएगा 9 values का average ठीक है यह वरी वरी इंपॉर्टेंट इस तरहीके के भी question आ सकते हैं नेक्स हम से पूचा गया है जो central tendency उसमें देखे हम लोग central tendency में क्या चीज़ परते हैं में median mode range नहीं होता है range हमारा dispersion का part होता है important आप ध्यान लग कियेगा अब next हमारा है any measure indicating the center of the set of the data arranged in an increasing or decreasing order of the magnitude is called central tendency आपको पता ही है हम लोग उसमें करते हैं central tendency में करते हैं next रहे लेते हैं यहाँ पे sample जो होता है उसको static कहते हैं जो population mean होता उसको u से denote करते हैं वो parameter होता है when the value of a series is not equal to the important उसको अगर हम लोग की जो value of series होती वो equal नहीं होती है importance के तो उसको कहते है weighted mean कहते हैं next 32 वाला very very important है इसको आप लोगों को किसी भी तरीके से पुछा सा सकता है ज़रूर याद रखिएगा जो symmetrical series होती होती है mean minus mode is equals to three bracket open mean minus median यह ध्यान लखिए का mean median mode के बीच का relation है इसको बहुत तरीके से पूछ सकते हैं median is equals to करके पूछ सकते हैं अगर medium पूछा जाएगा तो आपको आप लुक में देखिए का आप लोग के पास book में इसके formula होंगे इसको median करके भी पूछ सकते हैं मोड करके भी पूछ सकते हैं और मीन करके भी पूछ सकते हैं और इस सरीके से symmetrical series भी पूछ सकते हैं next यहां पर देखिए आप पूछा गया है कि positively जो skewed distribution होता है वो क्या होता है mean is greater than median and median is also greater than mode so यह relation होता है if the value of mean median mode coincidence in the uni model distribution then the distribution will be symmetrical उसको इम लोग कहेंगे symmetrical कहेंगे positively skewed कभ होता है जब कर्व जो होता है the curve is tell of the right end उसको हम लोग कहते ही positive positive जब left के side पे होगा तो सो कहेंगे हम लोग negative यह धियान रखिएगा ठीक है next हमारा है the ratio among the number of the item and the sum of reciprocals of the item is called harmonic mean harmonic मुर्कवी student formula जरूर देख लीजेगा just scatter in the series scatter in the series of the value about the average उसको हम लोग dispersion कहते हैं the measurement of the spread of the spread कहा लीजेए या पिश्क्रेटर कहा लीजेए of the individual value around the central point के आसपर जो वैली होती है उनको हम लोग कहते हैं measurement of dispersion very very important dispersion two type का होता है absolute measurement of dispersion होता है एक relative measurement of dispersion होता है absolute का मतलब होता है है जब हम लोग observation निकालते हैं मतलब measures used to calculate variation present among the observation in the unit of the variable is called absolute measurement of the dispersion और relative कभ होता है जब हम लोग जो average हमने निकाला है जो हम लोगों ने यहां पर देखे observation का mean निकाला है उसका हम जब लोग average निकालते हैं तो वो relative to their average average होगा तो relative हो जाएगा अगर unit के variables का call करेंगे तो वो क्या होता है absolute होता है for example जैसे हम लोग देखिए r2 minus r1 upon 2 करते हैं तो this is absolute measurement बट अगर इसी के जगे पर students हम लोग r2 minus r1 upon r2 plus r1 कर दे तो यह क्या हो जाएगा relative measurement हो जाएगा ठीक है तो जब average कहीं पर आ जाता है तो वो relative पन जाता है next ले लेते हैं which of the following is an absolute measurement of dispersion standard deviation is also be absolute measurement of dispersion अब हम बात करते हैं next next हमारा है measures of the dispersion which use only two variation is called range two variation के बीच का जोदव को range कहते हैं mean deviation को compute from the set of the data is always less than जो भी हम लोग mean deviation निकालेंगे तो वो क्या होगा जो भी data होगा वो less than standard deviation ही होगा ठीक है so students मेरी request है आप लोगो से सो चुकि टाइम नहीं है मेरे बहुत सारे बच्चों के request ही तो मुझे जो important concept लगा मुझसे actually मुझे आपसे यह discuss करना था किस तरहीके की problem आ सकती है जिसे standard deviation के formula अच्छे से पढ़के जाएगा mean deviation के पढ़के जाएगा formula अच्छे से पढ़के जाएगा अगर आप चाहते हैं कि मैं formula की एक short summary video बनाओं जिसमें सारे formula हो और कोई भी चीज नहीं missing हो तो आप comment box में जरूर mention कर दीजेगा तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं रात तक उसको भी upload कर दूँ तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आपके जो junior है या फिर जो आपके classmates है या फिर आपकी जो knowledge में है जिनके third semester है मतलब जिनका second year है आप उनको share कर दीजे ताकि उनका कल का paper बहुत अच्छा ह पाज review जरूर करेगा अगर मेरा वीडियो आपके लिए helpful रहे ज्यादा ज्यादा शेयर करिए like करिए and subscribe करिए